हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI की पाठशाला में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी रनिंग की तैयारी, किस चीज़ की? रनिंग की तैयारी बहुत ही बेहतर ढंग से चल रही होगी। अगर नहीं चल रही है तो फिर से आप लोग इस चीज़ पे विचार कर लीजिए कि आप अपने भविष्य के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ कर रहे हैं, क्योंकि आप सबको पता है कि कल ही एक Notice वायरल हुआ था जो 28 आपके दिसंबर का था, ठीक है, 28 दिसंबर का था, जिसमें आपके DV/PST होने की बात की जा रही थी। उसमें बहुत सारे लोगों को एक डाउट हो गया कि वह Notice फेक है, पर ऐसा नहीं है भाई, आप सबको ही पता है। ध्यान से मेरी पूरी बात सुन लेना आप लोग, ठीक है। RAM JI की पाठशाला, RAM JI की पाठशाला आप सबको पता है कितना विश्वसनीय चैनल है। वह बातों को बिल्कुल भी घुमा फिरा के नहीं बोलता है और सीधे सीधे हर समय आपके साथ सही और सच्ची खबर देने के साथ अच्छे कंटेंट भी आपके लेके लेकर खड़ा रहता है। उसके बाद बहुत दुख होता है कि आप जब लोग कुछ का कुछ बोलते हैं, मतलब अजीब सी बातें बोलने लगते हैं, तो ये कहीं ना कहीं कष्टदायी चीजें रहती हैं। चलिए वो बात तो अलग है, पर आपको फिर भी बहुत चीजें सोच विचार कर बोलनी चाहिए, ठीक है। अब देखो, आपको मैं दिखाता हूं कि आपने देखा होगा कि कल ये एक विभागीय Notice, कैसा है? विभागीय Notice, ये आपका, एक सेकेंड, ये आपका विभागीय Notice था जो वायरल हो रहा था। कहां से प्रेषित हुआ था? आपके भर्ती बोर्ड से प्रेषित हुआ था। और किन के लिए? जो जोन है, कौन कौन से? प्रयागराज जोन, वाराणसी जोन, गोरखपुर, लखनऊ, कानपुर, बरेली, आगरा, मेरठ, इन जोन के एडीजी के पास ये प्रेषित किया गया था। और इसमें पूरी की पूरी बात आई थी कि भाई यूपी पुलिस का जो एग्जाम आपका हुआ है वो बीस हजार उन, उनमें से बीस हजार लगभग, शब्द क्यों यूज हो रहा है, लगभग बीस हजार। तो अभी इस पे बहुत तकड़ा बवाल मच गया कि भाई ये फेक है या रियल है, तो ये वाली बात हो गई। एक दो बहुत सारे प्रामाणिक लोग भी हैं, उनकी भी वीडियो मुझे शेयर की गई कि भाई वो कह रहे हैं कि फेक है, तो ऐसा भाई बिल्कुल मुझे लग नहीं रहा है, ठीक है, क्योंकि मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा। आज एक और फोटो वायरल हो रहा है जो इसी की अगली पंक्ति को जोड़ता है। यहाँ पे तारीख आप देख लो 28 तारीख है और वहां पे आप देख लो 29 तारीख है। यहाँ पे देख लो आप, ध्यान से मैं दिखाता हूं आपको, जूम करके मैं चीजों को दिखाता हूं, ठीक है। यहाँ पे आप जूम करके देखो, थोड़ा फोटो जो है वो ब्लर है। यहाँ पे आपका 29 दिसंबर लिखा हुआ है। और एक चीज और मैं दिखाता हूं आपको, सारी चीज समझ लो आप। ये देखो, ये लिखा गया है यूपी भर्ती बोर्ड से अपर पुलिस महानिदेशक, ये यहाँ, ये यहाँ पे लिखे हुए हैं पूरे जिले, है ना, ये पूरे जोन लिखे हुए हैं। और जबकि यहाँ पे आप देखो जो ये पत्र लिखा गया है वो अपर पुलिस महानिदेशक यहां से लिखा गया है, इनके ऑफिस से लिखा गया है, यानी कि पहले यूपी पी आर पीबी से लिखा गया एडीजी के कार्यालय को, और एडीजी ने ये एसएसपी के कार्यालय को लिख दिया है, ठीक है, अपने नीचे के कार्यालय को ये लिख दिया है। तो अब देखो 28 तारीख में 28 से यहाँ पे आता है, 28 से अट्ठाईस तारीख में एडीजी के पास ये आता है, उसके बाद ये उनतीस तारीख में आपके एसएसपी के आसपास आ, पास आ जाता है। और इसमें भी आपकी सेम चीज लिखी हुई है कि बीस हजार अभ्यर्थियों का डीवीपीएसटी होना है। बहुत सारे लोग आपको मीठी मीठी गोलियाँ दे रहे हैं कि भाई पचास हजार लोगों का होगा और भाई तीस हजार लोगों का होगा और सेकंड मेरिट लगेगी। भाई वो सब बातें बात की है, मैंने भी ये सारी चीजें आपके सामने रखी थी, बिल्कुल प्रामाणिकता के साथ सारी चीजें रखी थी कि भाई इस Notice की सच्चाई उतनी ही है जितनी 20 अक्टूबर और 12 नवंबर की जो तिथि थी आपकी। 20 अक्टूबर से एग्जाम शुरू होना था, ऐसे ही Notice आपको दिखाई दे रहे थे, जैसे Notice यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं ऐसे ही Notice आ रहे थे कि 20 अक्टूबर को आपका एग्जाम होगा, ठीक है, उसके बाद 12 नवंबर से आपका एग्जाम हो गया। तो इनकी सत्यता मानो, ये ऑफिशियल Notice नहीं है। हजार बार चिल्ला चिल्ला के मैंने चीजें कही हैं, हजार बार बात बोल बोल के आपको बताई है। एक चीज और दिखाता हूं मैं आपको, नीचे चलो, सबसे नीचे चलो, यहाँ पे आप चीजें देखो, यहाँ पे प्रॉपरली डॉक्टर आर के विश्वकर्मा यानी भर्ती बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं उनके साइन है, यानी कि तेईस तारीख में ये उनके पास से निकल गया और 28 तारीख के 28 तारीख में यहाँ पे देखो, 28 तारीख में ये अपर महानिदेशक ये इनके पास यहाँ से ये कार्रवाई हेतु ये आगे मतलब प्रोसेस आगे हो गया 28 तारीख में। ये आप प्रोसेस देख लो पूरा का पूरा, और उसी के बाद आपको 28 तारीख में मिल गया और आज 29 तारीख में ये फोटो वायरल हो रहा है, किसी ने फोटो खींच के और ये वायरल कर दिया। और सेम बातें इसमें लिखी हुई है, मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूं जिससे चीजें आपको और ज्यादा क्लियर हो जाए। यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है कि उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस है ना, महिला एवं समकक्ष पदों की सीधी भर्ती के अंतर्गत ऑनलाइन लिखित परीक्षा में डीवीपीएसटी हेतु अर्ह लगभग बीस हजार अभ्यर्थियों की डीवीपीएसटी कराए जाने हेतु दलों के संबंध में, यानी कि दलों का गठन करना है। भर्ती बोर्ड ने एडीजी को भेजा, एडीजी एडीजी ने अपने की ने भेज दिया, अपने जो एसएसपी थे उनको भेज दिया, और कहां कहां के एसएसपी को भेजा ये चीज भी आप एक बार देख लो। आप देखो यहाँ पे जो गोरखपुर है, गोरखपुर में ये ये जोन में ये जिले आ रहे हैं आपका, गोरखपुर जोन आ गया यहाँ पे, देवरिया, कुशीनगर, महाराजगंज, संत कबीर नगर, यानी कि इन पांच जिलों में आपका डीवीपीएसटी होगा गोरखपुर जोन का, ठीक है। अब होगा किसका कहाँ ये कुछ नहीं कहा जा सकता है, बट फिर भी आप चीजों को समझ लो, देख लो अच्छे से। आगे क्या बात बोली जा रही है, कृपया पुलिस महानिदेशक अध्यक्ष उत्तर प्रदेश भर्ती बोर्ड लखनऊ के पत्र संख्या ये दिनांक अट्ठाईस बारह को छाया प्रति संलग्न का अवलोकन करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा अवगत कराया गया है कि उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस पुरुष महिला एवं समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती की भर्ती प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया के अंतर्गत अर्ह अभ्यर्थियों की अभिलेखों की समीक्षा एनडीवी और पीएसटी आपका होना है, जिस हेतु जनपदीय अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा का दल का गठन किया जाना है। तो दलों का गठन किया जाना है, तो आप इसमें बिल्कुल भी संकोच न करें और न ही इन चीजों को झूठी माने और सही तरीके से चीजों को बोला करें, ठीक है। राम जी की पाठशाला आपको बहुत सही चीजें बताता है और बहुत सही बातें आपको देखने को मिलती है यहाँ पर। अब और चीजें आपको बता देता हूँ, ठीक है, और चीजें आपको समझा देता हूँ एक बार। ऊपर यहाँ पे खाली स्पेस देखते हैं और ये देखो, एक सेकंड क्षमा चाहता हूँ।
देखिए यहाँ पे बताता हूँ। तो अब आपका डीवीपीएसटी बहुत जल्दी चलने वाला है और मैंने कल भी बोला था आपको, उसमें ये सारी बातें आ रही थी कि आपकी जो आंसर की है वो रिवाइज्ड आंसर की आएगी कि नहीं आएगी। तो मैंने बोला था कि चांसेस बहुत कम लग रहे हैं कि आएगी, पर यदि आती भी है तो बिल्कुल इस तरह आएगी, साथ में रिजल्ट आ जाएगा और रिजल्ट के साथ में ही आपकी फाइनल आंसर की आ जाएगी और उसमें पता लगेगा कि भाई आप लोग क्वालिफाई हैं कि नहीं क्वालिफाई हैं। पिछली बार ऐसा हुआ था, हो सकता है इस बार कुछ चेंजेस हो जाए, पर ज्यादा उम्मीद उसके लिए नहीं है। अब DVPST की जो मुझे जैसा लग रहा है कि अभी कुछ ही दिनों में, मतलब आने वाले दो या तीन दिनों में, हो सकता है आज कल परसों आपका कभी भी रिजल्ट घोषित ये कर दें और रिजल्ट घोषित करने के बाद जनवरी के प्रथम सप्ताह से, जनवरी के प्रथम सप्ताह से आपका DVPST ये लोग चालू कर दें। तो बिल्कुल आप लोगों को तैयार रहना है, किसी भी भ्रम में आपको नहीं पड़ना है, किसी भी बातों में नहीं पड़ना है। आपको मैं हमेशा ऑथेंटिक न्यूज देता हूं, इसी चीज में आपको ये बातें समझनी है और अपनी रनिंग आप लोग करते रहो, ठीक है। किसी की बातों में आप ना पड़ो। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।